Hello everyone, welcome back to my channel Pratima creation और मैं हूं प्रतिमा और मेरे चैनल Pratima Creations में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की वीडियो का टॉपिक है OLD SAREE REUSE PROJECT। जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा कि मैं हमेशा ज़्यादातर OLD SAREE REUSE PROJECT ही लेकर आती हूँ। तो आज की वीडियो भी मेरी इसी टॉपिक पर है। जैसा आपने अगर आपकी कोई पुरानी साड़ियों में से कुछ फैब्रिक बचा हुआ है जो आपने आउटफिट बनवाए हैं, अगर उसमें से फैब्रिक बच गया है तो आप उनको मिक्स एंड मैच करके इस टाइप से बहुत ही सुंदर सुंदर डिज़ाइनर लहंगे बनवा सकते हैं और उनको इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप मेरी इस वीडियो को पूरा देखेंगे एंड तक तो आपको पता लग जाएगा कि आप उन फैब्रिक से कितने सुंदर सुंदर आउटफिट या किस बहुत ही अच्छे तरीके से उनको यूज़ कर सकते हैं। और ये ज़रूरी नहीं है कि आप पुरानी साड़ियों को ही यूज़ करें। अगर आपने कोई न्यू फैब्रिक से भी अपने कोई आउटफिट या लहंगे बनवाए हैं, अगर उसमें से भी कुछ फैब्रिक बचे हुए हैं तो आप उनसे भी बहुत सुंदर सुंदर लहंगे बनवा सकते हैं। तो देखिए, चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह से ये देखिए बहुत ही सुंदर सुंदर वर्क में अगर आपके पास इस तरह से फैब्रिक बचे हुए हैं तो आप वो इस तरह से लहंगे बनवा सकते हैं। कलियों में कटवाइए उनको, आप उनको कलियों में ज्वाइंट करवा के बहुत ही सुंदर सुंदर लहंगे बनवा सकते हैं। आप उसके कलियों को ज्वाइंट करवा कर और उसमें बहुत ही सुंदर अगर लेस लगवाएंगे तो बहुत ही प्यारा आउटफिट निकल कर आएगा। तो आप इस तरह से अपने बचे हुए फैब्रिक को यूज़ करके बहुत ही सुंदर डिज़ाइनर लहंगा तैयार करवा सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही सुंदर सुंदर इसमें डिज़ाइन है। तो आप इस तरह के अगर डिज़ाइन देख सकते हैं। और आप अगर आपके पास कोई भी अगर सिल्क फैब्रिक में या बनारसी फैब्रिक में या आपके पास कोई भी फैब्रिक है या चिकन वर्क है या आपके पास कोई भी फैब्रिक है, आप उन फैब्रिकों को मिक्स एंड मैच करके आप इस तरह से आउटफिट बनवा सकते हैं। आप चाहें तो अपनी चुनरी प्रिंट से, लहरिया प्रिंट से इस तरह के अनारकली को भी क्रिएट करवा सकते हैं। अगर वो कुछ कुछ बचे हुए फैब्रिक हैं तो आप उनको कलियों में ज्वाइंट करवा कर इस तरह से बहुत ही सुंदर अनारकली बनवा सकते हैं। आप चाहें तो ये देखिए अपने प्रिंटेड फैब्रिक को भी यूज़ करके ये बहुत ही सुंदर डिज़ाइनर लहंगा बनवा सकते हैं। आप उसके बॉटम पार्ट में बहुत ही प्यारा चौड़ा लेस लगवाकर उसको बहुत ही सुंदर उसको क्रिएट करवा सकते हैं। आप चाहें तो अपने उस बचे हुए फैब्रिक को हाफ एंड हाफ में ज्वाइंट करवाकर इस तरह से लहंगे को भी बनवा सकते हैं। ये लहंगे बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली और बहुत ही ज़्यादा महंगे मिलते हैं। तो आप चाहें तो इस तरह से आउटफिट बनवा सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही सुंदर प्रिंट, प्रिंटेड फैब्रिक को भी यूज़ करके आप इस तरह के आउटफिट बनवाएंगे, बहुत ही सुंदर लहंगे लगते हैं। ये देखिए, इसमें बहुत ही प्यारे, आप चाहें तो ब्रोकेट फैब्रिक से भी इस तरह के लहंगे बनवा सकते हैं। अगर आपकी ब्रोकेट फैब्रिक की साड़ियों से कुछ फैब्रिक बचा हुआ है तो आप इस तरह से आउटफिट बनवा सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर सुंदर एक से बढ़ के एक डिज़ाइन है इसमें। आप इनको स्क्रीनशॉट लीजिए और आपको अच्छी लगे तो आप इस टाइप से लहंगे बनवा सकते हैं। और ये देखिए, आप चाहें तो उनको छोटे-छोटे अगर फैब्रिक हैं तो उनको ज्वाइंट करवा कर इस तरह से आप बहुत ही सुंदर लहंगा बनवा सकते हैं। ये लहंगे आप सिंपल और बहुत ही प्यारे गॉर्जियस लुक देते हैं। इस तरह से लहंगे बनवा कर आप किसी भी ओकेशन में पहन सकते हैं। ये लहंगे बहुत ही ज़्यादा हैवी और बहुत ही प्यारा लुक देते हैं। तो आप इसको मैरिज में अगर कोई प्रोग्राम है या कोई भी पार्टी वेयर इस तरह के बहुत ही प्यारे प्यारे आउटफिट निकल कर आते हैं। आप अपने बचे हुए फैब्रिक को इस तरह से यूज़ करेंगे तो ये फैब्रिक आपके यूज़ भी हो जाएंगे और बहुत ही सुंदर आउटफिट आपको मिल भी जाएगा। तो आप इस तरह से बस अपने बचे हुए फैब्रिक को आप संभाल कर रखिए और चाहे वो आ, कोई वर्क में हो या आप जरी वर्क में हो या सितारे वर्क में हो, आप उसको मिक्स एंड मैच कर लीजिए और आप एक एक कली यूज़ करके आप इस तरह के लहंगे को बनवा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे आइडियाज़ हैं। आप इनमें से कोई भी आइडिया दे लेकर बहुत ही सुंदर आउटफिट बनवा सकते हैं। चाहे आपका फैब्रिक किसी भी टाइप का हो या आप बस हैवी वर्क में हो या अगर कम वर्क में है तो आप एक एक कलियाँ ज्वाइंट करवा के एक हैवी वर्क की एक कम वर्क की अगर आप ज्वाइंट करवाएंगे तो इस तरह से लहंगा बनकर निकलेगा। तो ये बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन हैं। तो पता भी नहीं लगेगा कि ये लहंगा किसी पुराने या बचे हुए फैब्रिक से बना हुआ है, क्योंकि ये बनने के बाद बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक देता है। और जब आप इसको किसी प्लेन या आप चाहें तो आप किसी भी प्लेन आप इसके चोली पार्ट को बनवा कर इसके साथ बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लुक देकर आप इसके योक पार्ट को बनवा सकते हैं। ये देखिए, ये भी बहुत प्यारा लहंगा है। आप इस तरह से भी आप लहंगा बनवा कर अपने पुराने बचे हुए फैब्रिक को यूज़ करवा सकते हैं। और आप चाहें तो देखिए, आपकी अगर साड़ी में से पल्लू वाला पार्ट बचा हुआ तो आप इस तरह से उसकी चुन्नी निकलवाइए और आप उसको किसी भी प्लेन सूट के साथ अगर आप उसको कैरी करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लुक देती है। आप इस तरह से अपनी पुरानी साड़ियों को यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी साड़ी कोई जल गई है आप या उसका पल्लू वाला पार्ट सेफ़ है तो आप इस तरह से अपनी हैवी साड़ी को चुन्नी के रूप में निकाल कर आप उसको किसी भी सूट के साथ मिक्स एंड मैच करके डालेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लुक देती है। आप इस तरह से भी ये देखिए, बहुत ही सुंदर सुंदर लहंगे हैं, इसमें आप लहंगे बनवा सकते हैं। तो ये सारे आइडियाज़ बहुत ही अच्छे हैं। आप इनमें से कोई भी आइडियाज़ लेकर बहुत ही अच्छे अच्छे आउटफिट बनवा सकते हैं।
तो अगर मेरे आइडियाज़ आपको अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में फिर किसी न्यू आइडियाज़ के साथ। Thank you for watching.